Good morning children. Continuing with our seventh chapter that is Saudi Arabia -The Hot Desert. तो आगे बढ़ने से पहले हम एक बार रिवाइज कर लेते हैं हमने पिछले वीडियो में क्या-क्या पढ़ा था। हमने सबसे पहले जाना था डेजर्ट के बारे में। तो डेजर्ट बेसिकली क्या होता है? डेजर्ट होता है हॉट एंड ड्राई एरिया जो कि कवर्ड होता है लूज सैंड से। फिर हमने जाना था Saudi Arabia के, अ, लोकेशन के बारे में। तो Saudi Arabia लोकेटेड है अरेबियन डेजर्ट में और Saudi Arabia लार्जेस्ट कंट्री है मिडिल ईस्ट का। Saudi Arabia के नेबरिंग कंट्रीज हैं in the north Jordan and Iraq, in the east, in the eastern side और the eastern, uh, side that is, uh, Kuwait, Qatar and Bahrain, south east Oman, south Yemen. Next we came to know about, uh, the climatic condition of Saudi Arabia, that is Saudi Arabia में extremely hot and dry climatic conditions हुआ करती है, जहाँ पे, अ, बिल्कुल ही कम या फिर ना के बराबर रेनफॉल होती है और के उस और जो कोस्टल एरियाज होती है वहाँ पे भी ह्यूमिड क्लाइमेटिक कंडीशंस हुआ करती है। सैंडस्टॉर्म्स बहुत ही कॉमन फीचर हैं डेजर्ट में और ये सैंडस्टॉर्म्स अचानक से आते हैं और बिल्कुल ही स्काई को हेजी बना देते हैं, इन the sense, अ, धुंधला बना देते हैं। स्ट्रॉन्ग विंड्स कैरी करते हैं सैंड को एक जगह से दूसरी जगह और एक लेयर्स ऑफ सैंड का क्रिएशन होता है जिनसे सैंड ड्यून्स बोला जाता है। और जो shape of the sand dunes होती हैं वो हमेशा बदलती रहती है with the changing, uh, with the change in direction of the wind. अब हम जानेंगे वेजिटेशन के बारे में। तो वेजिटेशन में हम ये जानेंगे कि जो ओनली जो, जो प्लांट्स जो एकमात्र सर्वाइव करते हैं हॉट एंड ड्राई में, ड्राई क्लाइमेटिक कंडीशंस में, वो हैं कैक्टी, थॉर्नी बुशेस और श्रब्स। ये सारे प्लांट्स हैं जो कि, अ, सर्वाइव करते हैं इस, अ, hot and dry climatic conditions में, यानी कि Saudi Arabia के hot and dry climatic conditions में ये सारे जो प्लांट्स हैं वो ही एक्चुअली सर्वाइव करते हैं। और इन प्लांट्स के लॉन्ग रूट्स होते हैं जो, अ, अर्थ के इनसाइड काफ़ी डीप जाते हैं in the search for water, for the purpose of searching water. और ये प्लांट्स, अ, के जो फ्लैशी स्टेम्स होते हैं वो स्टोर करते हैं वाटर को, और ये जो लीव्स होते हैं वो रिड्यूस्ड हो जाते हैं थॉर्न्स में, यानी कि कन्वर्टेड हो जाते हैं थॉर्न्स में, जो कि प्रिवेंट करते हैं लॉस ऑफ वाटर को। और डेट पाम्स को ग्रो किया जाता है ओएसिस में, और ओएसिस, अ, वो एरिया होता है डेजर्ट का जहाँ पे अंडरग्राउंड वाटर, अ, अर्थ के ऊपरी सरफेस में आ जाता है और जो लोग यहाँ पे डेजर्ट में रहते हैं वो प्रेफर करते हैं ओएसिस के आसपास ही रहने के लिए। और वीट और बार्ली, अ, ग्रो किया जाता है इन, अ, जगहों में। अब हम जानेंगे वाइल्ड लाइफ के बारे में।
कैमल सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट और यूज़फुल एनिमल होता है डेजर्ट में और वो सर्वाइव कर सकता है एक्सट्रीम हीट और स्कारसिटी ऑफ वाटर, यानी स्कारसिटी का मतलब पानी की कमी में भी कैमल सर्वाइव कर सकते हैं और ये आई मीन कैमल स्टे कर सकते हैं विदाउट फूड फॉर डेज। काफ़ी दिनों के लिए वो बिना फूड के वो सर्वाइव कर सकते हैं और उनकी जो पैडेड फीट होती है वो सिंक नहीं करती है, यानी कि सैंड के अंदर इन सैंड के इनसाइड नहीं जाती हैं और ये आराम से वॉक कर सकते हैं सैंड में भी, यानी कि कैमल्स आराम से वॉक कर सकते हैं सैंड में भी। इसी के वजह से कैमल को, जैसा कि हमने अभी जाना कि कैमल्स इजीली वॉक कर सकते हैं सैंड में और इसी की वजह से इन्हें कहा जाता है शिप ऑफ द डेजर्ट. जो अरेबियन हॉर्सेस या फिर जैकल्स है वो भी काफ़ी तेज़ी तरीके से मूव करते हैं डेजर्ट में और पिजन्स और क्वेल्स भी पाए जाते हैं ओएसिस के आसपास। अब हम जानेंगे लाइफ ऑफ द पीपल के बारे में। तो डिस्कवरी ऑफ ऑयल से पहले Saudi Arabia में लोग वहाँ पे एक नोमैडिक लाइफ का लाइफस्टाइल फॉलो करते थे। नोमैडिक लाइफ का मतलब होता है कोई परमानेंट जगह नहीं होती थी उनके रहने की और वो एक जगह से दूसरी जगह अपनी सुविधा के हिसाब से मूव करते रहते थे और कैमल्स और शीप्स को हर्ड करते थे। हर्डिंग का मतलब ग्रुप ऑफ कैमल्स या शीप्स एंड गोट्स के साथ। और आज भी जो वहाँ के जो नेटिव यानी कि वहाँ Saudi Arabia के जो रहने वाले लोग हैं उन्हें बेडुइंस बोला जाता है। वो कैमल्स और शीप एंड गोट्स की देखभाल करते हैं जब तक वो बड़े ना हो जाए और वो टेंट्स में रहते हैं जो कि बने हुए होते हैं कैमल स्किन से और वो बेसिकली नोमैड्स होते हैं जो एक जगह से दूसरी जगह मूव करते रहते हैं ग्रीनर एरियाज़ की खोज में उनके एनिमल्स के लिए और वो हमेशा ट्रैवल करते हैं ग्रुप्स में और ऑन द कैमल्स कैमल्स के ऊपर वो हमेशा ग्रुप्स में ट्रैवल करते हैं अक्रॉस द डेजर्ट, डेजर्ट्स के काफ़ी हिस्सों में और पूरे डेजर्ट्स में। और जो ग्रुप ऑफ पीपल जो कि एक रो में मूव करते हैं ऑन their camels, camels के ऊपर, उन्हें कहा जाता है कारवां। जैसा कि हम इस इमेज में देख सकते हैं जो ग्रुप ऑफ पीपल कैमल के ऊपर ट्रैवल कर रहे हैं और एक रो में भी मूव कर रहे हैं, उन्हें कहा जाता है कारवां। और ये लोग बार्टर सिस्टम को फॉलो करते थे, यानी कि गुड्स के एक्सचेंज में गुड्स या फिर उस तरीके से सिस्टम को फॉलो किया करते थे, बार्टर सिस्टम को।
तो वो बार्टर करते थे अपने गुड्स को, जैसे कि sheep, goat, lambs, wool, cheese, carpets etcetera for dates, और इनके बदले वो डेट्स लेते थे, फूड ग्रेन्स लेते थे, या जो और चीज़ें जो उनसे उनके लिए ज़रूरत होती थी वो इसके इसी इस तरीके से वो इस एक्सचेंज सिस्टम का फॉलो करते थे। Barter system actually exchange exchange system हुआ करती थी, एक्चुअली हुआ आ, वही फॉलो करते हैं वहाँ के नेटिव लोग, जिन्हें बेडुइंस बोला जाता है, वो अपने गुड्स जैसे कि शीप, गोट एंड लैम्स और वुल चीज़ के बदले वो डेट्स या फिर फूड ग्रेन्स लेते थे उसके रिटर्न में। और बेडुइंस के जो कैमल्स थे वो मिल्क देते, चीज़, बटर और हेयर ऑफ कैमल को भी यूज़ किया जाता है क्लोथ्स एंड ड्रग्स प्रिपेयर करने के लिए, और जो स्किन ऑफ कैमल है उसे यूज़ किया जाता है टेंट्स बनाने के लिए। सो स्टूडेंट्स, आज हमने क्या पढ़ा? आज हमने पढ़ा कि जो ओनली प्लांट्स हैं, जो एकमात्र प्लांट्स हैं जो सर्वाइव करते हैं Saudi Arabia की hot and dry climatic conditions को, वो हैं कैक्टी, थॉर्नी बुशेस और श्रब्स। इन प्लांट्स के लंबे रूट्स होते हैं जो डीप इनसाइड द अर्थ जाते हैं इन सर्च ऑफ वाटर, और इन प्लांट्स के जो फ्लैशी स्टेम्स होते हैं वो भी वाटर स्टोर करते हैं। और इन इनके ये जो इन सारे जो प्लांट्स होते हैं वो अपने लीव्स को रिड्यूस कर देते हैं थॉर्न्स में, जिससे कि लॉस ऑफ वाटर का प्रिवेंशन हो सके। फिर हमने जाना ओएसिस के बारे में, जो कि प्लेस होता है डेजर्ट में, जहाँ पे अंडरग्राउंड वाटर अर्थ के ऊपरी सरफेस में आ जाता है और लोग वहाँ पे ज़्यादातर प्रेफर करते हैं ओएसिस के नज़दीक रहने के लिए, और वीट और बार्ली ग्रो किया जाता है इन जगहों में। फिर हमने जाना वाइल्ड लाइफ के बारे में, तो कैमल मोस्ट इंपॉर्टेंट और यूज़फुल एनिमल है डेजर्ट में, और वो सर्वाइव कर सकता है हीट और पानी की कमी में भी, और वो रह सकता है बिना खाने के काफ़ी दिनों तक। और उसके जो पैडेड फीट होते हैं वो सैंड के अंदर नहीं जाते हैं, यानी कि इनसाइड नहीं होते हैं, सिंक नहीं होते हैं, और वो आसानी से वॉक कर सकते हैं सैंड में, इसीलिए कैमल को शिप ऑफ द डेजर्ट बोला जाता है। फिर लाइफ ऑफ द पीपल में हमने ये जाना कि डिस्कवरी ऑफ ऑयल जो कि Saudi Arabia में होने से पहले लोग लीड करते थे नोमैडिक लाइफ, जो कि आज भी कुछ लोग उस चीज़ को फॉलो करते हैं, और और आज जो नेटिव लोग होते हैं उन्हें बेडुइंस बोला जाता है आज के टाइम में। फिर ग्रुप ऑफ पीपल जो कि मूव करते हैं एक रो में और ऑन their camels, उन्हें कारवा बोला जाता है। बेडुइंस फॉलो करते हैं बार्टर सिस्टम, जहाँ पे वो गुड्स के बदले गुड्स लिया करते हैं या फिर वो चीज़ें जो उनकी ज़रूरत के लिए हो, और उनके जो कैमल्स हैं वो देते हैं मिल्क, चीज़, बटर, और हेयर ऑफ कैमल का भी इस्तेमाल किया जाता है क्लोथ्स एंड ड्रग्स के लिए, और स्किन ऑफ कैमल का यूज़ किया जाता है टेंट्स के लिए। So students, this is the end for today's learning video. Please go through this video. Thank you.